साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए MPPSC 2020 और 2021 की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण एक टॉपिक है unit 9 का सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी। देखिए, यह एक ऐसा टॉपिक है जो आपके करंट अफेयर्स के भी प्रश्नों को कवर करेगा और unit 9 के लिए भी महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पर हम इसमें जो भी करंट की घटनाएं हुई उनको भी ऐड करते हुए चलेंगे सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी में। अभी तक लोगों ने आपको वीडियो दी होगी, काफ़ी वीडियो आपने देखी होगी, लेकिन करंट अफेयर के प्रश्नों को आपने नहीं देखा होगा। लेकिन हम आपके लिए इसमें करंट अफेयर्स के भी प्रश्नों को लेकर के आए हैं। सर ऐसा क्यों? क्योंकि आपका एग्जाम अब खिसक करके जून में पहुंच गया है, तो अब आपसे जो सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी है उसके करंट अफेयर के प्रश्नों को भी पूछा जाएगा, ये आप मान लीजिए। और आपके पास समय है, अभी ये वक्त है कि आप अच्छे से अपनी प्रैक्टिस कर लीजिए। जो आपकी यूनिट्स रह गई हैं जिनकी आपने अच्छे से तैयारी नहीं की है उनकी आप तैयारी कर लीजिए। बाकी unit 9 की बहुत सारी वीडियो हमने अपलोड की है, अगर आपने अब तक नहीं देखी है तो जा कर के देखिए। पूरा एक एक प्रश्न की डिटेल में हमने आपको जानकारी दी है। चैनल में प्लेलिस्ट बनी मिल जाएगी, unit 9, unit 8, unit 10, unit 7 सभी वीडियो आपको एक ही स्थान पर मिल जाएंगी प्रैक्टिस करने के लिए। तो अधिक से अधिक प्रैक्टिस कीजिए। बाकी जो बची हुई यूनिट्स है उनके भी MCQs हम बहुत जल्द आपके लिए लेकर के आने वाले हैं। चलिए प्रश्न नंबर 1 की ओर चलते हैं। तो देखिए, सारे अपने यहाँ पर करंट अफेयर के हैं, आपको देखने को मिलेंगे। तो प्रश्न नंबर 1 है, विश्व की प्रमुख टेक्नोलॉजी कंपनी माइक्रोसॉफ्ट ने किस राज्य में अपना नया विकास केंद्र यानी कि आईडीसी की सुविधा शुरू की है? ऑप्शन ए है गुजरात, ऑप्शन बी है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन सी है तेलंगाना या फिर ऑप्शन नंबर डी है केरल। तो कहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट ने अपनी नई आईडीसी सुविधा शुरू की है? आइए देखते हैं। सही आंसर है बी, यानी कि उत्तर प्रदेश में माइक्रोसॉफ्ट ने अभी हाल ही में 30 मार्च को नई आईडीसी सुविधा चालू की है। तो कहां पर उत्तर प्रदेश में भी चालू की है, आइए देखते हैं, पूरी जानकारी आपको देते हैं और ये भी बताते हैं कि आईडीसी क्या होता है। आपसे आईडीसी का फुल फॉर्म भी पूछा जा सकता है। तो देखिए, प्रमुख टेक्नोलॉजी कंपनी माइक्रोसॉफ्ट ने उत्तर प्रदेश के नोएडा में अपना नया माइक्रोसॉफ्ट इंडिया डेवलपमेंट सेंटर यानी कि आईडीसी की फुल फॉर्म क्या हो गई, तो इंडियन डेवलपमेंट सेंटर खोलने की घोषणा की है। इस सेंटर के खुलने से क्या होगा, तो भारत को टेक्नोलॉजी में नई सुविधाओं की प्राप्ति होगी, साथ ही साथ युवाओं को रोजगार मिलेगा। ठीक है, तो दोनों यहाँ पर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी भारत की, युवाओं को रोजगार भी मिलेगा और साथ ही साथ में नई टेक्नोलॉजी भी मिलेगी। माइक्रोसॉफ्ट ने यह काम चालू किया है, कहाँ पर, उत्तर प्रदेश के नोएडा में। ठीक है, चलिए प्रश्न नंबर 2 की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर 2 भी आपका करंट अफेयर्स का ही प्रश्न है। देखिए, 5G नेटवर्क के संचालन का प्रदर्शन करने वाली भारत की पहली दूरसंचार कंपनी कौन बन गई है? जैसा कि आपको पता है, यहाँ पर जो टेलीकॉम कंपनियां हैं इनके मध्य हमेशा कंपटीशन चलता रहता है। तो अभी ये कंपनी ने यहाँ पर घोषणा की है कि हमारे पास 5G नेटवर्क सुविधा उपलब्ध हो गई है। आइए देखते हैं। ऑप्शन है रिलायंस जियो, ऑप्शन बी है एयरटेल, ऑप्शन सी है आइडिया, ऑप्शन नंबर डी है BSNL। आइए देखते हैं सही आंसर क्या है। सही आंसर है बी, यानी कि एयरटेल ने यहाँ पर बोला कि भाई जो भी एयरटेल वाले ग्राहक हैं उनके लिए खुशखबरी है, आपके लिए 5G हमने लॉन्च कर दिया है। तो आइए देखते हैं पूरी जानकारी इस प्रश्न के बारे में।
तो देखिए, भारतीय एयरटेल ने यह घोषणा की है कि हैदराबाद शहर में एक वाणिज्यिक नेटवर्क पर 5G सेवा का सफलतापूर्वक उन्होंने क्या है, प्रदर्शन किया है। कहाँ पर? हैदराबाद में, ठीक है। और देश का पहला दूरसंचार ऑपरेटर बन गया है ऐसा करने वाला, ये एयरटेल का मानना है। लेकिन ट्राई क्या कहता है? तो देखिए ट्राई, हालांकि अभी ट्राई ट्राई का फुल फॉर्म आपसे पूछा जा सकता है, तो telecom regulatory authority in India के द्वारा इसकी पुष्टि नहीं की गई है। ट्राई ने अभी ऐसा कोई नहीं कहा है कि इन्होंने ऐसा किया, ये फाइव जी नेटवर्क लॉन्च ही किया है, लेकिन एयरटेल का ऐसा मानना है कि फाइव जी उन्होंने लॉन्च कर दिया है, ठीक है। तो जब ट्राई यहाँ पर घोषणा कर देगी तब माना जाएगा, लेकिन प्रश्न आपसे जरूर बनेगा, जब तक आपका एग्जाम आएगा तब तक ट्राई की घोषणा कर भी दी जाएगी, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर तीन की ओर चलते हैं। तो जिस तरह हम आपके लिए सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी की ये जो वीडियो है करंट अफेयर से रिलेट करके लेकर आ रहे हैं, वैसे ही आज सुबह हमने आपके लिए करंट अफेयर 360 डिग्री क्लास को अपलोड किया है। रोज़ हम सुबह साढ़े सात बजे आपके लिए करंट अफेयर 360 डिग्री क्लास को अपलोड करते हैं, जहां पर करंट अफेयर के एक एक प्रश्न के बारे में हम आपको डिटेल में जानकारी देते हैं, क्योंकि हमारा प्रयास ये है कि जब तक आपका एग्जाम हो तब तक आपका यूनिट एट बिल्कुल क्लियर हो जाना चाहिए, ठीक है। और वो वीडियो अगर आप देखते हैं सुबह करंट अफेयर वाली, तो यूनिट एट की टेंशन आप दिमाग से निकाल दीजिए, क्योंकि वहाँ पर हम एमपी करंट, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाएं, साथ ही साथ स्पोर्ट करंट, हर एक जानकारी आपको हम वहाँ पर प्रोवाइड कराते हैं। तो वो करंट अफेयर की वीडियो देखना आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा। चलिए प्रश्न नंबर तीन, R and D research and development की गतिविधियों को मजबूत करने के लिए किस संस्था ने एम ओ आर टी एच के साथ में समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? अब हम यहाँ पर आपको ये भी बताएंगे कि एम ओ आर टी एच का फुल फॉर्म क्या होता है और किसने यहाँ पर समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं, ठीक है। देखिए ऑप्शन नंबर ए है आईआईटी रुड़की, ऑप्शन बी है आईआईटी दिल्ली, ऑप्शन सी आईआईटी मद्रास या फिर ऑप्शन नंबर डी है आईआईटी खड़गपुर। देखिए आंसर की बात करते हैं, सही आंसर ए, यानी कि आईआईटी रुड़की ने यहाँ पर एमओआरटीएच के साथ में समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। तो कि, किस बात को लेकर के समझौता हुआ है, आइए उसकी भी जानकारी आपको देते हैं। तो देखिए एमओआरटीएच यानी कि सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय, ये आपका एमओआरटीएच का फुल फॉर्म हो जाएगा। और सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय के मंत्री कौन है इस समय? तो नितिन गडकरी इसके मंत्री हैं, ये भी आप याद रखिएगा। ने आईआईटी रुड़की, देखो एमओआरटीएच ने और आईआईटी रुड़की ने राजमार्ग राजमार्ग इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए अनुसंधान और विकास शिक्षण प्रशिक्षण पर ध्यान केंद्रित करते हुए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। केंद्रीय सड़क मंत्री नितिन गडकरी हैं। देखिए ये होगी टेक्निकल लैंग्वेज, अब हम आपको अपनी लैंग्वेज में बताते हैं, अपनी भाषा है। देखिए एमओआरटीएच के बारे में आपको पता चल गया कौन है एमओआरटीएच, तो सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय, और जो आईआईटी रुड़की है, इन दोनों ने मिल करके सड़कों को कैसे अच्छे ढंग से यहाँ पर चालू करना है, कैसे अच्छे ढंग से बनाना है और कितना क्या चीज़ें होनी चाहिए, कितने पर डिवाइडर लगाने, ये सारी चीज़ें जो है इन पर एक लेकर के एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। तो प्रश्न आपसे सीधे पूछा जाएगा किस आईआईटी ने एमओआरटीएच के साथ में समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं, तो आईआईटी रुड़की ने ये हस्ताक्षर किए हैं। और यहाँ पर सड़क परिवहन मंत्री पूछे जा सकते हैं, तो आप नितिन गडकरी को बता दीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
भाई नितिन गडकरी को मत बता दीजिएगा, नितिन गडकरी का नाम बता दीजिएगा, नहीं जा कर के बता दो भाई Success Junction वाला बोला था कि आपको आकर के बताना, ठीक है ना, ऐसा कुछ मत करना। प्रश्न नंबर चार की ओर चलते हैं। एनएससीडी ने भारत में डिजिटल कौशल प्रशिक्षण प्रदान करने के लिए किस महाविद्यालय के साथ में यहाँ पर भागीदारी की है? ऑप्शन ए है विदेश मंत्रालय, ऑप्शन बी है स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय, ऑप्शन सी है कैलिफोर्निया स्टेट यूनिवर्सिटी, या फिर ऑप्शन नंबर डी है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी। आइए इस प्रश्न के बारे में पूरी जानकारी देते हैं और इसका आंसर भी आपको बताते हैं। सही आंसर है यानी कि कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी के साथ में राष्ट्रीय कौशल विकास निगम यानी कि national skill development corporation NCDC ने इनने क्या किया, यहाँ पर समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। इससे क्या होगा तो देखिए, भारत में डिजिटल कौशल प्रशिक्षण प्रदान करने के लिए कैलिफोर्निया स्टेट यूनिवर्सिटी के साथ में भागीदारी की है। यानी कि भारत की जो राष्ट्रीय कौशल विकास निगम है, आपने सुना भी होगा राष्ट्रीय कौशल विकास निगम के बारे में, यहाँ पर कुछ योजनाएं भी चालू की गई थी, ठीक है। और जो है कैलिफोर्निया स्टेट यूनिवर्सिटी ने दोनों ने मिलकर के यहाँ पर भारत में कौशल प्रदान करने के लिए भागीदारी की बात की है, ठीक है। तो सीधे सीधे आपसे प्रश्न पूछा जाए किसके साथ भागीदारी की गई, तो आप आंसर दीजिएगा कैलिफोर्निया स्टेट यूनिवर्सिटी के साथ में राष्ट्रीय कौशल विकास निगम ने भागीदारी की है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर पाँच, प्रश्न नंबर पाँच है, रमेश पोखरियाल निशंक द्वारा शुरू की गई दुनिया की सबसे सस्ती आरटीपीसीआर कोविड नाइन्टीन डायग्नोस्टिक किट का नाम क्या है, यह आपसे पूछा जा रहा है। ऑप्शन ए है कोरोसेफ किट, ऑप्शन बी है कोरोश्योर किट, ऑप्शन सी है कॉर्डिफ किट, या फिर ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। तो अभी हाल ही में ये घोषणा की गई रमेश पोखरियाल निशंक के द्वारा कि सबसे सस्ती आरटीपीसीआर किट का इन्होंने निर्माण कर लिया है। तो कौन सी किट है और आरटीपीसीआर की फुल फॉर्म क्या होता है, सारी जानकारी आपको हम देने वाले हैं। सही आंसर भी यानी कि कोरोश्योर नाम की एक किट जो है वो यहाँ पर खोजी खोज की गई है, रमेश पोखरियाल निशंक ने इसकी घोषणा की है। तो आइए इसके बारे में पूरी जानकारी आपको देते हैं। तो देखिए, आपको बहुत सारी अच्छी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और आपके लिए एक मंत्री और महत्वपूर्ण हो गए, तो मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने कोविड नाइन्टीन डायग्नोस्टिक किट कोरोश्योर किट को लॉन्च किया है, जो आरटीपीसीआर, अब आरटीपीसीआर का फुल फॉर्म देख लीजिए तो reverse transcription polymerase chain reaction, ये आपका आरटीपीसीआर का फुल फॉर्म होता है, आपसे पूछा जा सकता है। आधारित सबसे सस्ती किट है, मतलब कि आरटीपीसीआर पर आधारित सबसे सस्ती सस्ती किट जो है वो कौन सी है आपकी, तो अभी जो लॉन्च की गई है कोरोश्योर, ठीक है, जो सबसे सबसे सस्ती किट हो जाएगी। अब देखिए इसको बनाया किसने है, तो यह आईआईटी दिल्ली द्वारा भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद और drugs controller general of India के द्वारा अनुमोदित और विकसित किया गया। तो तीन लोगों ने बनाया, किस किसने, भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद, drugs controller general of India और आईआईटी दिल्ली, इन तीनों लोगों ने मिलकर के कोरोश्योर नाम की किट को बनाया है और रमेश पोखरियाल निशंक ने इसकी घोषणा की है। चलिए प्रश्न नंबर छः की ओर चलते हैं।
तो देखिए प्रश्न नंबर छः है, रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ के साथ भारतीय सेना वेरिएंट के आकाश मिसाइल हथियार प्रणाली के लिए किस कंपनी ने लाइसेंस पर समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? यानी कि देखिए एक आकाश नाम की मिसाइल है, ये देखो टेक्निकल लैंग्वेज में ऐसे ही प्रश्न आपसे पूछा जाएगा, अब उसको समझना आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो आकाश जो है एक मिसाइल प्रणाली है, तो उसके उपकरणों को बनाने के लिए एक कंपनी ने भारतीय रक्षा अनुसंधान डीआरडीओ के साथ में समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। सीधे सीधे आपसे यह पूछा जा रहा है। और टेक्निकल वाले जो प्रश्न होंगे, जो आपके सूचना संचार प्रौद्योगिकी के प्रश्न होंगे, वो आपके ऐसे ही लैंग्वेज में पूछे जाएंगे, ठीक है। तो उनको डिकोड करना आपकी जिम्मेदारी बनती है। आप अगर समझ लेंगे तो प्रश्न को अच्छे से सॉल्व करके आ जाएंगे, नहीं समझेंगे तो गलत करके आएंगे, ठीक है। इसीलिए आपको सीधे लैंग्वेज में समझाना ये हमारा कर्तव्य है। तो बने रहिए हमारे साथ में, आपको हर एक प्रश्न के बारे में सिंपल लैंग्वेज में सिंपल जानकारी आपको प्रदान की जाएगी, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए है ordnance factory board, option number B है मिश्रा धातु निगम, ऑप्शन सी है भारतीय डायनामिक्स लिमिटेड, या फिर ऑप्शन नंबर डी है भारत अर्थ मूवर्स। चारों भारतीय हथियार बनाने वाली कंपनियां हैं। तो आइए पूरी जानकारी देते हैं। सही आंसर की बात करते हैं तो सही आंसर सी यानी कि भारत डायनामिक्स लिमिटेड ने यहाँ पर आकाश मिसाइल हथियार प्रणाली के लिए डीआरडीओ के साथ में समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। तो देखिए भारत डायनामिक्स लिमिटेड यानी कि बीडीएल ने डीआरडीओ के साथ आकाश मिसाइल हथियार प्रणाली के लिए लाइसेंस और प्रौद्योगिकी स्थानांतरण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। अब डीआरडीओ प्रमुख की बात कर लेते हैं, हमेशा चर्चा में रहने वाले हैं। तो डीआरडीओ के प्रमुख जो है वो के सिवान हैं। और भारत डायनामिक्स लिमिटेड के प्रमुख की बात कर लेते हैं किनके साथ में समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर हुए हैं, तो पी राधाकृष्णन जो है वो भारत डायनामिक्स लिमिटेड के प्रमुख हैं, ठीक है। तो दोनों प्रमुख के नाम आपको याद रखने और किस कंपनी ने यहाँ पर समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो करंट और unit 9 का दोनों प्रश्न आपके यहाँ पर क्लियर हो जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर सात की ओर। वीडियो थोड़ी सी बड़ी हो सकती है लेकिन आपको पूरी वीडियो देखना है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है आपके सभी परीक्षाओं की दृष्टि से, MPPSC की दृष्टि से। प्रश्न नंबर सात, भारत की पहली no permission no take off compliant drone flight A दो हज़ार रिमोटली पायलट एयरक्राफ्ट सिस्टम किस राज्य में सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया है, ठीक है। तो ये भी एक टेक्निकल लैंग्वेज हो गई। अब देखिए आपको क्या समझना है इसमें, तो एक यहाँ पर ड्रोन का निर्माण किया गया है जो किस प्रणाली पर आधारित है, तो no permission no take off compliant प्रणाली पर आधारित है। नाम क्या है, तो ए दो हज़ार इसका नाम है। तो किस राज्य में यहाँ पर सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया यही आपसे पूछा जा रहा है। ऑप्शन ए है पंजाब, ऑप्शन बी है कर्नाटक, ऑप्शन सी है बिहार, ऑप्शन डी है उत्तर प्रदेश। आइए आंसर देखते हैं। ये आंसर बी यानी कि कर्नाटक में यहाँ पर लॉन्च किया गया, सफलतापूर्वक प्रशिक्षण किया गया है। तो पूरी जानकारी आपको देते हैं। तो भारत की पहली no permission no take off यानी N P N T full form पूछा जा सकता है आपसे, आधारित ड्रोन फ्लाइट ए टू थाउजेंड का प्रशिक्षण सफलतापूर्वक कर्नाटक की तुमकुर में किया गया। तो याद रखिए कर्नाटक के तुमकुर में किया गया है। अब देखिए ये क्या है, तो यह भारत के डिजिटल स्काई प्लेटफॉर्म का एक हिस्सा है। और बताते हैं तो इसमें ड्रोन को रिमोटली कंट्रोल करते हुए विभिन्न स्थानों की निगरानी में प्रयोग में लाया जाएगा। स्पेशली इसका काम क्या है, तो विभिन्न स्थानों की निगरानी के लिए इसको यूज करना है। और यह मुख्यतः यातायात को नियंत्रित करने के लिए बनाया गया। किस लिए, तो यातायात को नियंत्रित करने के लिए इस प्रणाली को बनाया गया है ए टू टू थाउजेंड को, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर आठ की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर आठ देखिए, ये सारे के सारे प्रश्न आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। ये प्रश्न कोई नहीं कराएगा क्योंकि लोग सिंपल सिंपल प्रश्नों को सॉल्व करा रहे हैं, लेकिन करंट अफेयर के प्रश्न और सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी इनके मिक्स प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे क्योंकि अब आपकी एग्जाम डेट आगे बढ़ गई है इसलिए, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर आठ की बात करते हैं। उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू द्वारा लॉन्च किए गए भारत के पहले सोशल मीडिया ऐप का नाम क्या है? बहुत महत्वपूर्ण यह प्रश्न है और ये वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक करते हुए चलिएगा। ऑप्शन ए है मिलाप, ऑप्शन बी है चैट मत, ऑप्शन सी है कनेक्ट, ऑप्शन डी है एलिमेंट्स। तो किस नाम से भारतीय उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने पहले भारतीय सोशल मीडिया ऐप को लॉन्च किया है? आइए देखते हैं। सही आंसर डी यानी कि एलिमेंट्स के नाम से यहाँ पर पहला भारतीय सोशल मीडिया ऐप लॉन्च किया गया है। देखिए पूरी जानकारी एलिमेंट्स के बारे में। तो देखिए उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने भारत का पहला सोशल मीडिया ऐप लॉन्च किया है जिसका नाम एलिमेंट्स रखा गया है। ऐप उपयोगकर्ता को मुफ्त में वीडियो या ऑडियो कॉल करने या निजी समूह में चैट करने की अनुमति देता है। यह ऐप महत्वाकांक्षी मेक इन इंडिया पहल को बढ़ावा देता है, ठीक है। तो ये टेक्निकल लैंग्वेज आपको क्या ध्यान रखना है कि पहला भारतीय मीडिया ऐप लॉन्च किया गया सोशल मीडिया, जिसका नाम क्या है, तो जिसका नाम है आपका एलिमेंट्स, ठीक है। किसने लॉन्च किया है, तो वेंकैया नायडू ने लॉन्च किया है, ठीक है। किस पहल का हिस्सा है, तो मेक इन इंडिया पहल को बढ़ावा देता है। बस इतनी चीज़ें आपको यहाँ से याद रखनी है। बाकी ये सारी चीज़ें व्हाट्सएप में भी होती हैं, वीडियो कॉल कर सकते हैं, चैटिंग कर सकते हैं, वही सारी चीज़ें इसमें भी दी गई, ठीक है। तो फंसना नहीं, भाषा में नहीं फंसना, बस आपको प्रश्नों को समझना है। चलिए प्रश्न नंबर नौ की बात करते हैं। ये सारी चीज़ें हम आपको रिटर्न फॉर्म में इसीलिए उपलब्ध कराते हैं कि जब आप हमारे टेलीग्राम चैनल से इसको डाउनलोड करके आप इसका पीडीएफ डाउनलोड करके पढ़ें तो आपको आसानी हो। वीडियो देखिए, पीडीएफ पढ़िए, सारा रिवीजन आपका हो जाएगा। और टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम ऐप पर जाइए, सर्च कीजिए Success Junction, वहाँ पर आपको हमारा लोगो देखने को मिल जाएगा, वहाँ से टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। प्रीवियस जितनी वीडियो हैं, चाहे वो यूनिट सेवन हो, यूनिट टेन हो, यूनिट नाइन हो, यूनिट एट हो, सारी वीडियो आपको वहाँ पर देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। प्रश्न नंबर नौ की बात करते हैं तो किस संगठन ने अभी हाल ही में फोबोस नामक मंगल ग्रह के सबसे करीबी और सबसे बड़े चंद्रमा की तस्वीर जारी की है? चंद्रमा का मतलब क्या है यहाँ पर? उपग्रह। तो फोबोस नाम का जो उपग्रह है वो मंगल का उपग्रह, आपको पता होगा अगर आपने भूगोल पढ़ा है तो उसकी सबसे बड़ी और सबसे लेटेस्ट तस्वीर किसने जारी की गई है, ये आपसे पूछा गया है। ऑप्शन ए है इसरो, ऑप्शन बी है नासा, ऑप्शन सी है डीआरडीओ या फिर ऑप्शन नंबर डी है स्पेस एक्स। आइए इसका आंसर देखते हैं। सही आंसर है ए, यानी कि इसरो ने यहाँ पर सबसे करीबी और सबसे बड़ी फोबोस की जो है पिक्चर यहाँ पर लॉन्च की है, ठीक है। सारे चीन मीन के सारे नासा वासा सब पीछे रह गए। लोग ये सोच रहे हैं विदेश विदेशी लोग कि मतलब इतने कम टाइम में इसने मंगल ग्रह पर अपना यान पहुंचा दिया और इतने कम पैसे में, और इतने कम पैसे में भी उसने क्या किया, फोबोस नाम का जो ग्रह है इसकी सबसे लेटेस्ट तस्वीर खींच करके पहुंचा दी। भाई ये लोग कर कैसे रहे हैं, ठीक है। तो यही तो है, इसीलिए तो कहते हैं भारत सबसे अलग है, ठीक है। चलिए इसके बारे में आपको पूरी जानकारी देते हैं। तो देखिए, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने फोबोस नामक मंगल ग्रह के सबसे करीबी और सबसे बड़े उपग्रह की तस्वीर जारी की है, जिसमें भारत की मार्स ऑर्बिटल मिशन, जो एमओएम नाम का जो है भारत का मंगल मिशन है, उसको मार्स ऑर्बिटल मिशन कहते हैं, पर मार्स कलर कैमरा द्वारा कैप्चर किया गया। कलर फोटो भेजिए भाई, ठीक है, ब्लैक एंड व्हाइट का मतलब सिस्टम ही नहीं है, कलर फोटो भेजी है, ठीक है। यह चित्र 1 जुलाई 2020 को लिया गया था, जब एमओएम ने फोबोस से बयालीस किलो बयालीस हज़ार किलोमीटर कर लीजिएगा तो बयालीस हज़ार किलोमीटर की दूरी पर था। तो बयालीस हज़ार किलोमीटर की दूरी से एमओएम ने एक जो है पिक्चर क्लिक करके, रंगीन पिक्चर क्लिक करके डीआरडीओ के पास में भेजी थी। कब? एक जनवरी, एक जुलाई 2020 को। और डीआरडीओ ने अब उसका जो प्रशिक्षण वगैरह पूरा करके, पूरा सच्चाई उसकी जान करके अब अभी हाल ही में फरवरी में इसको लॉन्च किया, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर दस की ओर चलते हैं। तो देखिए प्रश्न नंबर दस, किस संस्था ने अभी हाल ही में एक virtual classroom mobile master ji विकसित किया है? तो ये भी आपको याद रखना है, अभी हाल ही में 25 मार्च को लॉन्च किया गया है। ऑप्शन ए है आईआईटी कानपुर, ऑप्शन बी है IIT Bhubaneswar, option C IIT Delhi, option D है आईआईटी खड़गपुर, ठीक है। तो मोबाइल मास्टर जी किसने लॉन्च किया, यह आपसे पूछा जा रहा है। ऑप्शन इसका सही आंसर है ए, यानी कि आईआईटी कानपुर ने अभी एक वर्चुअल क्लासरूम, वर्चुअल का मतलब समझ रहे हैं, अब तो आप वर्चुअल समझने लगे होंगे ना, जब से कोरोना स्टार्ट हुआ है तब से सारी सारा चीज़ जो है वर्चुअल माध्यम से ही हो रहा है, यानी कि दूर बैठ करके, ठीक, ऑनलाइन माध्यम से पढ़ाई भी कर रहे हैं तो ऑनलाइन माध्यम से, कोई मीटिंग हो रही है ऑनलाइन माध्यम से, ऑफिस का काम कर रहे हैं ऑनलाइन माध्यम से, तो इसी को क्या कहते हैं, इसी को वर्चुअल माध्यम कहते हैं, ठीक है। सही आंसर कान, कानपुर है, आईआईटी कानपुर। तो आइए पूरी जानकारी आपको देते हैं इस प्रश्न के बारे में। तो देखिए यहाँ पर आईआईटी कानपुर है, ये टाइपराइटर महोदय क्या करते रहते हैं। तो आईआईटी कानपुर इसका सही आंसर है। आईआईटी कानपुर ने अभी हाल ही में एक virtual classroom mobile master ji विकसित किया है। यह वर्चुअल होम क्लासरूम शिक्षण सेटअप है, यानी कि आप घर पर बैठ करके पूरी तैयारी कर सकते हैं अपनी, ठीक है। और जो है ये स्मार्टफोन में उपलब्ध रहेगा, तो इसमें इसके माध्यम से क्या होगा, तो स्मार्टफोन में जो भी क्लासेज आपकी चल रही है उनको आप आसानी से रिकॉर्ड कर सकते हैं, ठीक है। तो जब हम इसका पीडीएफ डालेंगे अपने ग्रुप पर तो हम इसको सही कर देंगे। यहाँ पर आईआईटी कानपुर है, आईआईटी कानपुर ने अभी हाल ही में मोबाइल मास्टर जी नाम से एक जो है ऐप जो है लॉन्च किया है, ठीक है। चलिए, तो ये वीडियो आपको कैसी लगी, अगर वीडियो आपको पसंद आई वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के पास शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा, आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। सारी की सारी वीडियो आपको ऑन टाइम मिलती रहेंगी, कोई दिक्कत की बात नहीं। पेपर भले ही आपके आगे खिसक गया है, लेकिन आपकी बेहतर से बेहतरीन तैयारी Success Junction के द्वारा कराई जाती रहेगी, प्रैक्टिस उपलब्ध कराई जाती रहेगी। सारी वीडियो देख लीजिए, जो भी हमने इससे पहले रोबोटिक्स की, साइबर सिक्योरिटी की, ई गवर्नेंस, ई कॉमर्स, सारी वीडियो हमने अपलोड की है। सारी वीडियो देखना आपका फर्ज बनता है, क्योंकि आपको बेहतर से बेहतरीन तैयारी करनी है। तो जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। सुबह वाली करंट अफेयर की वीडियो जरूर देख लीजिएगा।